Now we will see how moral values determine children's adult behavior. जो कुछ बच्चे बचपन में सीखते हैं, जो वैल्यूज़ वो अपने अंदर पैदा कर लेते हैं, जो अच्छे बुरे की तमीज़ वो सीख लेते हैं, वो आने वाले दिनों में उनकी बालिग ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है। अपने एडल्ट लाइफ में वो हमेशा उन वैल्यूज़ को अबाइड बाय करेंगे जो उन्होंने अपने इंतहाई बचपन में सीख ली हैं, क्योंकि वहाँ शख्सियत बड़ी तेज़ी से बन रही होती है और बड़ी पुख्तगी से बन रही होती है। जो इम्प्रेशन बचपन में पड़ जाते हैं वो बड़े लॉन्ग टर्म होते हैं। सो, जब आप बचपन में वैल्यू सिखा देंगे तो सबसे पहले तो ये कि आने वाली सारी ज़िंदगी उस किरदार साजी के तहत गुजरेगी। दूसरा ये कि it counters bad influence from peers. तो अगर आपके इर्द गिर्द कुछ लोग हैं, ऐसे बच्चे हैं जो आपको ख़राब सोहबत देते हैं या किसी गलत काम पे लगाते हैं, तो आपने अगर वो वैल्यूज़ बचपन में सीखी हुई हैं, आपको अच्छे बुरे की तमीज़ है, तो आप खुद ब खुद उनसे जुदा हो जाएंगे या आप उनका असर नहीं लेंगे, क्योंकि आपको पता है। अब देखिए, हमारे यहाँ बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनके वालिदैन उनको सच की तरबियत देते हैं, तो वो जैसे ही अपने ग्रुप में जाएंगे और कोई झूठ बोलता है या दूसरों पे गॉसिप करता है तो वो उसको एक्सेप्ट नहीं करते, क्योंकि उनकी वो वैल्यू नहीं है। बिल्कुल इसी तरह चोरी, बददयानती, दूसरों का माल छीनना, दूसरों की चीज़ें उठाना, दूसरों को नुकसान पहुंचाना, ये वो सारी बातें अगर शुरू से बच्चा सीख जाए कि मुझे नहीं करना, तो वो ग्रोह के अंदर, ग्रुप के अंदर जाके भी नहीं करेगा, वो अपनी क्लास में भी उसे प्रैक्टिस नहीं करेगा, और अगर वो अपनी क्लास में सीख रहा है तो वो कहीं बाहर कम्युनिटी में उसको प्रैक्टिस नहीं करेगा, क्योंकि अब उसकी वो आदत भी बन चुकी है और उसकी फ़ौकियत भी बन चुकी है, उसकी प्रेफरेंस भी बन चुकी है कि मुझे यही करना है। So it helps them cope with difficult situations. देखिए, सुबह से शाम तक बच्चे जो हैं वो डिसीजन मेकिंग करते हैं, किसके साथ खेलना है, कौन से खिलौनों के साथ खेलना है, चीज़ देनी है या नहीं देनी, किसी से मांगनी है या नहीं मांगनी, और ये कि अगर किसी की चीज़ पड़ी है हम उठाएं या ना उठाएं, दिल चाह रहा है ये करने को, क्या इजाज़त के बगैर लें या ना लें, उस्ताद के साथ कैसा बिहेव करें। सारा दिन जो डिफरेंट डिसीजन मेकिंग अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अगर आपके अंदर वैल्यूज़ बन चुकी हैं तो आपको वो फैसला करने में मदद देंगी और आप हमेशा अच्छी बात को चुनेंगे, ना कि आप गलत चीज़ों की तरफ पलट जाएं। Then it boost self confidence. जब आपको पता है कि आपकी शख्सियत मुकम्मल हो चुकी है और आप अच्छे बुरे की तमीज़ जानते हैं, आपकी वैल्यूज़ अच्छी हैं और आप तो हमेशा ठीक सोचते हैं, तो फिर आपकी शख्सियत के अंदर एतमाद भी आ जाता है। आपको समझ आ जाती है कि दूसरा जो भी गलत कर रहा है उसके ये वजूहात हो सकती हैं और मुझे ये गलती नहीं दोहरानी क्योंकि इसके नताइज अच्छे नहीं हो सकते। तो ये बहुत सी ऐसी किरदारी जो सलाहियतें हैं वो बहुत बचपन में ही पैदा की जा सकती हैं। Then it teaches them to think about others. सबसे बड़ी बात जो है वो है कि पूरी इंसानियत के बारे में जानकारी और अवेयरनेस।
देखिए, हम बच्चों को शुरू से ये सिखाता है, सिखाना है हमें कि आपके इर्द गिर्द जितने इंसान हैं ये भी आप ही की तरह हैं, इनकी खुशी, इनकी गमी, इनका दुख, इनका सुख, इनकी ज़रूरियात आप ही की तरह हैं। ये भी दर्द महसूस करते हैं, इनकी भी सेल्फ रिस्पेक्ट है, इनको भी मदद चाहिए। और जिस तरह से आप अपने लिए पसंद करते हैं इसी तरह आप इनके लिए भी पसंद करें। तो जब आप अब इर्द गिर्द इंसानियत के बारे में जान जाते हैं और लोगों के बारे में आपके ख़यालात पुख्ता हो जाते हैं कि वो भी आप ही की तरह के इंसान हैं और उनके हकूक़ हैं, उनके लिए आप पर कुछ फ़राइज़ हैं, तो ये इंसानियत की बहुत बड़ी खिदमत है कि इस तरह के लोगों की तरबियत की जाए कि वो बड़े होके एक मुफीद मुआशरा बनाएं जिसमें लोगों को एहसास हो, दूसरों से मोहब्बत हो, दूसरों का ख़याल हो और जहाँ पे इर्रेगुलरिटीज़ ना हो और डिसिप्लिन जो है उसको ख़राब ना किया जाए, लोगों को नुकसान ना पहुँचाया जाए। अपनी ज़ात पर दूसरों को तरजीह देना सबसे बड़ी बात है जो हमें बचपन से उनको सिखाना है। अगर वो खुद की ज़ात को दूसरों पे तरजीह देंगे तो हमेशा दूसरों का नुकसान करेंगे। बहुत सी वैल्यूज़ हैं जो हमें छोटे बचपन में ही सिखाना है, बच्चों को इब्तदाई ज़िंदगी से ये सारी चीज़ें उनके अंदर इनकलकेट करनी है।